MS Excel 2016 के इस अध्याय में होम टैब में फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत आप सीखेंगे फॉन्ट और फॉन्ट साइज बदलना और Bold, italic और underline ऑप्शंस का उपयोग करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें। कुछ भी टेक्स्ट टाइप करने के पहले आप होम टैब के फॉन्ट ब्लॉक में जाकर के यहाँ से जो भी फॉन्ट चुनना चाहें वो फॉन्ट चुन सकते हैं और उसके बाद जब आप टेक्स्ट टाइप करेंगे तो वो उसी फॉन्ट में टाइप होगा जो आपने चुना है। ये देखिए, जो हमने फॉन्ट सिलेक्ट किया था उसमें ये टेक्स्ट टाइप हो गया है। अगर आपने टेक्स्ट पहले से टाइप किया हुआ है और आप उसका फॉन्ट चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले आप उस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लें और उसके बाद जैसे ही आप किसी भी फॉन्ट पर माउस ले जाएंगे तो यहाँ नीचे आप देख सकते हैं प्रीव्यू में वो फॉन्ट किस तरह से नज़र आएगा ये आपको दिखता जाएगा। इसमें से जो फॉन्ट आपको अच्छा लग रहा हो उसको फिर आप सिलेक्ट कर लें। ये देखिए, ये हमारे पूरे टेक्स्ट का फॉन्ट चेंज हो गया है। इसी तरह यदि आप फॉन्ट साइज चेंज करना चाहते हैं तो पहले टेक्स्ट सिलेक्ट कर लें और फिर होम टैब में जहां फॉन्ट साइज ऑप्शन है वहां पर क्लिक करें। अब जो भी साइज आप चुनना चाहते हैं वो चुन लें। आप चाहें तो इंक्रीज फॉन्ट साइज और डिक्रीज फॉन्ट साइज ऑप्शंस की सहायता से भी फॉन्ट का साइज घटा या बढ़ा सकते हैं। यदि आप किसी टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले टेक्स्ट को सिलेक्ट करें, फिर होम टैब में जाकर फॉन्ट ब्लॉक में बोल्ड ऑप्शन पर क्लिक करें या फिर शॉर्टकट कीज Ctrl+B press करें। ये देखिए, सिलेक्टेड टेक्स्ट बोल्ड हो गया है। अगर आप इसे पहले की तरह नॉर्मल करना चाहते हैं तो दोबारा सिलेक्ट करके फॉन्ट ब्लॉक में बोल्ड ऑप्शन पर क्लिक कर दें या फिर वापस से Ctrl+B press करें। ये देखिए, टेक्स्ट वापस नॉर्मल हो गया है। इसी तरह यदि किसी टेक्स्ट को italic करना है तो उसके लिए टेक्स्ट को सिलेक्ट करने के बाद फॉन्ट ब्लॉक में italic ऑप्शन पर क्लिक करें या फिर शॉर्टकट कीज Ctrl+I press करें। ये देखिए, सिलेक्टेड टेक्स्ट italic हो गया है। अगर आप इसे नॉर्मल करना चाहते हैं तो वापस से यहाँ पर क्लिक कर दें या फिर शॉर्टकट कीज Ctrl+I press कर दें। ये देखिए, वापस ये नॉर्मल स्टाइल में आ गया है।
यदि आप किसी टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन करना चाहते हैं तो उसे सिलेक्ट करके होम टैब के फॉन्ट ब्लॉक में अंडरलाइन ऑप्शन पर क्लिक करें या फिर Ctrl+U keys press करें। आप चाहें तो अंडरलाइन के अलग अलग स्टाइल्स भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए U के पास में एक ड्रॉप डाउन एरो है, उस पर क्लिक करें। अब इसमें से जो भी अंडरलाइन स्टाइल आप चाहते हैं वो आप चुन सकते हैं। ये देखिए, हमने जो भी अंडरलाइन स्टाइल चुनी थी वो यहाँ आ गई है। अब यदि टेक्स्ट पर से अंडरलाइन हटाना है तो वापस से उसी ऑप्शन पर क्लिक कर दें। ये देखिए, वापस ये नॉर्मल स्टाइल में आ गया है। MS Excel 2016 के इस अध्याय में होम टैब में फॉन्ट ब्लॉक के अंतर्गत आज आपने सीखा फॉन्ट और फॉन्ट साइज बदलना और Bold, italic और underline ऑप्शंस का उपयोग करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।